नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मेगा हिंदुस्तानी और आप देख रहे हैं दन्यूज लॉंचर वाट्साप ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है क्या आप सोच सकते हैं वही प्रधान मंत्री जनका विश्व में डंका वजने की बात होती है जिस भारती जनता पार्टी और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी चीन को लालाग दिखाने का काम परते हैं उन्हीं मोदी जी के खिलाफ आज फेस्बुक ने मार्क जकरबर्ग ने वट्साप ने मेटा ने मोर्चा खोल दिया है और साफ एलान कर दिया है कि अगर ऐसा नहीं किया जाता है या किसी भी प्रकार का दबाव मनाया जाता है तो वट्साप भारत छोड़ देगे अब यहाँ पर समझने वाली ये बात है कि भारतिय जन्ता पार्टी के लिए वट्साप कितना महत्व रखती है और अगर सच मुछ वट्साप ने जो कहा है उस बात पर वो टिकी रहती है तो किस प्रकार से भारती जंता पार्टी के लिए ये नुकसान दायक सावित होने वाला है आपको सिलसिलवार तरीके से पूरी बात बताएंगे, पूरी सुनवाई बताएंगे कि आखिरकारी क्या मामला है, किस प्रकार से, आखिर क्यूं और कैसे मोधी सरकार को चुनोती दे दी है वाट्सैप ने आपने अमिच्छा का एक भाषन जरूर सुना होगा, जिसमें उन्होंने इस बात का दावा किया था कि वाट्सैप के उनके पास 34 मिलियन ग्रूप्स है, यानि उन ग्रूप्स के माध्यम से, वाट्सैप ग्रूप्स के माध्यम से, किस प्रकार से भारती जन्ता पार्टी अप आपने पोस्ट्स मेसेज़ेस पार्टी का प्रचार भेजने का काम करती थी यानि कितना ज्यादा तवज्जों महत्व वाट्सैप भारती जनता पार्टी के लिए रखता है उसी वाट्सैप उसी सोशल मीडिया की ताकत पर 2013 के अंथ होते होते 2014 के होते होते शुरुआती दौर में आपने देखा होगा डिजिटल मीडिया प्लाट्फॉर्म्स पर एक लहर सी बन गई थी एक पूरा का पूरा वातावरन बना गया गया उस सोशल मीडिया की दम पर लेकिन लोगप्रियत तो हुए मोदी जी बख हुवी हुए लेकिन उसके बाद वहीं 2014 वाली लोगप्रियता लोगों के बीच में कब आक्रोश में तब्दील हो गई पहले आपको गो बता देते हैं जब नरेंद्र मोदी के जूट सामने आए जो वादे जो दावे वो किया करते थे जब वो जनता के बीच में आए तो किस प्रकार से उसी सोशल मीडिया जो एक समय नरेंद्र मोदी और मोदी सरकार किस प्रकार से उस समय उसी सोशल मीडिया का प्रयोग करके लोगप्रिय हो उने का काम किया था आज उसी बढ़ती लोगप्रियता कैसे आकरोश में तबदील हो गए लोगों में यह बात पैलने लगी और इस प्रकार से पैलने लगी कि सूशल मीडिया जो लोगप्रियता का कारण होती थी आज वो आकरोश का कारण बन गए और यहीं कारण है दोस्तों कि सोशल मेडिया और खास तोर पर वाट्सैप अमिच शाह के भाशार से मैंने शुरुवात की वीडियो की कि उन्होंने दावा किया कि इतने वाट्सैप ग्रूप्स की माध्यम से भारतिय जनता पार्टी प्रचाद कर रही है तो जरा सोच ये कि कितना महत्वत सोशल मेडिया भारतिय जनता पार्टी के लिए रखता था लेकिन जब वो लोक्रिता घटती गए और आकरोश बढ़ता गया तो आलम यह हुआ कि लोगों के बीच में जागरूप्ता तो फैली और अब नरेंद्र मोदी की सरकार को ये डर सताने लग गया कि कहीं आम जनता को सब कुछ काल का चिठा मालूम ना हो जाए क्या जनता उतनी भी जादा जागरूप्त ना हो जाए कि जो दावे जो वादे मोदी सरकार के द्वारा फैलाए जाते हैं ब्रहमित करने का काम किया जाता है वो जनता के बीच ना आ जाए और यही कारण है कि दोहजार 21 कि आईटी अधिनियम क को सबसे पहले जानेंगे और फिर समझेंगे कि वाट्सैप ने कैसे चुनोती देने का काम किया है और इस चुनोती से मोदी सरकार कितनी घबराई हुई है और मोदी सरकार के लिए कितना बड़ा संकट हो जाएगा अगर वाट्सैप ने जो मोर्चा खोल दिया है उस वज़ अगर WhatsApp अपनी बात पर ठीक ही रहती है तो आईए सबसे पहले जानते हैं IT अधिनियम 2021 के बारे में जिसके तहट चार दो प्रावधान ये बात कहता है कि निज़ता को जनता की निज़ता को जो मेसेज आप और मैं एक दूसरे को करते हैं वो सार्वजनिक हो जाएंगे अब जरा सूच ये ये क्यूं किया गया कैसे किया गया और इसकी मंशा क्या है साफ तोर पर जब लोगों में जागरुकता बढ़ी और मोदी सरकार के कच्चे चिठो को समझने लग गई तो भारत सरकार मोदी सरकार का ये डर इस अधिनियम के तहट जलग गया और ऐसा जलका कि उन्हों ने ये नियम ही बना दिया दोजार एकिस में कि अब गोपनियता कुछ भी नहीं रहेगी निजता कुछ भी नहीं रहेगी और अब सब कुछ सार्वजनिक हो जाएगा अगर कोई मैसज सरकुलेट किया जाता है अब कथत तोरपत तो ये बताया जा रहा है कि मैसज सरकुलेट अगर किया जाता है तो जो उसका ओरिजिनेटर है यानि जहां से वो संदेश वाइरल हुआ है उसके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जाएगा लेकिन इसके पीछे छुपी मन्शा को समझने की जरूरत है क्यों अगर ऐसा होता है तो किसी को भी किसी भी विपक्ष के नेता को विपक्ष के समूहों को एंजियों को सरकार विरोधी प्रश्न लगाने वाले उन संगठनों के खिलाफ मोधी सरकार अपने मनमाने ढंग से एक ताना शाही वाले अंदाज में एक्शन ले सकती है उसे अस्समविधानिक करार सकती है अब यहाँ पर समझने वाली एक और बात है कि आखिरकार ये तो मैंने आपको बता दिया कि इसका क्या कारण है किस वज़ा से ऐसा हुआ कि जिस सोशल मीडिया के दम पर 2014 में माहोल बना कर मोधी सरकार सत्ता में आती है आज उसी सोशल मीडिया से इतनी घ्रेना इतनी नफरत क्यों हो गई इतना दबाव क्यों डाला जा रहा है ताकि लोगों में ये संदेश ये जाग रुकता ना पहुच जाए कि सरकार क्या गलत कर रही इसलिए इस प्रकार का अधिनियम और प्रावधान लाया गया जिसके तहत मीडिया की अवाद को बंद करने का काम किया गया गोपनियता सार्वजनिक ना हो ये एक लोटा प्रावधान नहीं है इस अधिनियम के तहट इस डिजिटल आईटी डिजिटल मीडिया एथिक्स अधिनियम के तहट तमाम बाते कही गई है कि किस तरीके से यूट्यूब सोशल मीडिया एक्स ट्विटर इंस्टाग्राम फेस्बुक रेगुलेट किया जाएगा कॉंटेंट कौन से होंगे आप क्या देखेंगे इसका नेड है अब आप नहीं लेंगे बलकी मोधी सरकार लेगी और इस अधिनियम के तहट बहुत से प्रावधान ब आप देखते हैं देखते हैं आप किस प्रकार से यूट्यूब द्वारा स्ट्राइक लगा दी जाते हैं वीडियो डाउन किये जाते हैं अगर सरकार से प्रशन चिन प्रशन पूछ लिया जाता है तो सोशल मीडिया कितने दबाव में है खास तोर पर यूट्यूब कितना सबाव में है कि अब उसे इस प्रकार से भारत सरकार या मोधी सरकार के इशारों पड़ चलना पड़ रहा है लेकिन यह एलॉन मस्क नहीं है यानि मार्क जकरबर्ग ने जो चुनोती दे अब इससे आप समझेंगे बाते हैं असल मुद्दे पर कि वट्सैप ने क्या खुली चुनोती दे दी है नरेंद्र मोधी को एक तरफ सोशल मीडिया एक्स के सीओ टेसला के ऐलॉन मस्क नजर आते हैं मोधी जी की तारीफ करते हैं इंडिया आने की बाते करते हैं लेकिन यह समझोता एलन मस्क कर रहे हैं लेकिन मार्क जकरबर्ग दूसरी तरफ खुली चुनोती दे रहे हैं बीते दिन सुनवाई हुई हाई कोट में हलाकि इमामला पहले सुप्रीम कोट में डाला गया वट्सैप मेटा समूचे ग्रुप ने आईटी अधिनियम 2021 के प्रावधान 4-2 के खिलाप व्याचिका सुप्रीम कोट में डाली गई जिसे बाद में हाई कोट में शिफ्ट कर दिया गया अब हाई कोट में जो सुनवाई हुई जस्टिस मनमोहन जस्टिस मनमीद सिंग अरोडा इस बेंच ने पूरी सुनवाई की और मेटा ने वोच्सेप ने अलान कर दिया कि आप यानी मोधी सरकार बागदे नहीं कर सकती वोच्सेप को कि वो भारत में रहकर लोगों की निजिता के साथ खिलवाड करें जो गोपनियता लोगों की होती है उससे सार्वजनिक कर दिया जाए वोच्सेप ऐसा बिलकुल भी नहीं होने देगा और अगर मोधी सरकार किसी भी प्रकार का दबाव डालती है मेटा ग्रूप पर तो वट्सैप भारत छोड़ने तक को तयार है बहुत बड़ी बात है कि जिस देश में 500 मिलियन यूजर्स से जादा वट्सैप के यूजर्स है यानि 500 मिलियन लोग वट्स सब्सक्राइब का इस्तिमाल भारत में कर रहे हैं वन आफ दो बिगिस्ट मार्केट कहा जाता है भारत को वट्सैप या किसी भी सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म के लिए वहां से अगर वाट्सैप चला जाएगा तो ना केवल मोधी सरकार को नुक्सान ये मार्केट वाले अचार सहीता का उलंगर कर वाट्सैप के जरीए विक्सित भारत का मैसेज आप तक प्राप्त हुआ होगा अब वो विक्सित भारत का मैसेज कैसे पहुचाएगी भाच्पा क्योंकि अपने कारेक गिनवाने के लिए मोधी जी भाशनों का रुख नहीं करते भाशनों का प् तो आर्थिक तोर पर नुक्सान तो अलग, लेकिन जो भारती जन्ता पार्टी का एजेंडा है, जो उनके IT सेल के लोग लगा तार दिन, रात, ट्वीट पर ट्वीट, वाट्सेप, युनिवर्सिटी, पूरी युनिवर्सिटी बना रखी है, उस वाट्सेप के जरिये भारतिय जंता पार्टी करती है अब वो कैसे करेगी 500 million users कितना बड़ा आकड़ा है बहुत बड़ा नुकसान बहुत बड़ा impact होने वाला है तो क्या जिस प्रकार से WhatsApp ने खुले तोर पर ये बात कह दी है कि हम भारत छोड़ देंगे अगर दबाव डाला गया किसी भी देश ने आज तक हम पर दबाव नहीं डाला कि निजता गोपनियता को सारुजनिक कर दे भारत ही पहला देश है जो इस प्रकार से कह रहा है तो मोधी पार्टी का एजेंडा वह भी नुक्सान होगा क्या इतने बड़े नुक्सान के साथ मोधी सरकार WhatsApp को ऐसे ही छोड़ देगी क्या मोधी सरकार के लिए निजता गोपनियता को सारुजनिक करना सप्ता में रहना नफरत पहलाना यह ज्यादा मत्पूर्ण हो जाएगा आर्थिक दृष्टी से और साथ ही साथ अपने पार्टी का एजेंडा पहुत मुश्किल है गंभीर प्रश्न है और चुनाव अब मोधी जी के हाथों में है कि किसको चुने कितनी बड़ी विडंबना है कि वोट्सेप ने अलान कर दिया है अगर भारत में रहेंगे तो निजता को सुरक्षित रखेंगे और निजता सुरक्षित रहेगी तो प्रधान मंत्री नरेंद मोधी और मोधी सरकार हवा हवाई सब कुछ खतम पूरा का पूरा खेल एक्सपोज होते जाएगा जिस प्रकार से डिजिटल मीडिया के माध्यम से लगातार मोधी सरकार को बेनकाब किया जा रहा है और ये बेनकाब करने का अगर दोड़ जारी रहा तो सत्ता से जो बाहर होंगे सु अलग छवी जो गिरती आई है और गिरती आई है अंतराश्टी स्तर पर अंतराश्टी एक अकबार छापते हैं राश्ट्र में भी थूथू हो जाएगी पूरा का पूरा छवी धूमिल हो जाएगा मोदी जी का अगर वाट्सेप रहता है और वाट्सेप जाता है तो पार्टी का एजेंडा का क्या? 34 मिलियन यूजर्स, मिलियन ग्रूप्स का क्या? अरे विकसिद भारत का क्या? आईटी सेल कैसे गाम करेगा? बहुत बड़ा ग प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, कॉमेंट सेक्शन के जरीए अपनी राय, सुझाव और प्रश्ण मुझ तक पहुंचाएए, फिलहाल मुझे दीजे इजाज़त मिलती हूँ आपसे ऐसे ही वीडियो के साथ, धनेवाद